आज दिन का आपका योगा प्रोग्राम हुआ है तो पास दिन के बाद आपको कौन से योगा कब करने है वो हमने किताब दी है किताब के पहले पन्या के उपर कौन सा योगा कब करना है कितने दिन करना है वो सब कुछ लिखा है सोमार के दिन एक से दस और 51 और 52 का शवासन लिखा है मंगलवार के दिन आकरा से बीच 53-54 जैसे लिखा है वैसे ही आपको सब आसन करने है आपको उस पचास आसन में कुछ पाच बहुत अच्छे लगते हैं और वही हरोज नहीं करने है जैसे लिखा है वैसे ही जो डेज को मंगलवार है तो मंगलवार के ही आसन होने चाहिए बुजवार के नहीं करना है आपको लगता ही अच्छे है फिरको इससे बहुत अच्छी राहत मिलती है तो वैसे नहीं करना है जय इसे लिखा वह इसे ही करना है सभी आसन में देड़ मिलिट से लेके 3 मिनित तक अपको रूपना है पुत्वी के पात जाओगे तो सास को छूबना है पुत्वी से ऊपर आओगे तो सास लेना है एक बार एक आसन स्थिती में हम जो वईच आसन करते हैं सास छोड़ दिया, नी बोट स्ट्रेट चाहिए 90 डिग्री को, सास छोड़ा है, टर हुआ, यह आपकी रेंज ऑप मोशन हो गई, एक मिल्ट तक ऐसे रुखने के बाद, सास छोड़ना है, और पीछे देखना है, 20 से के बाद, और पीछे देखना है, सास लेते लेते आपको ज 20 से के बाद, उसका रेंज ऑप मोशन आपको बढ़ाना है, रेंज ऑप मोशन जैसे जैसे आप बढ़ा होगे, वैसे वैसे आपकी बिमारिया सब कम होती जाएगा, क्योंकि आपके मसर में पावर आजाएगा, स्ट्रेंध बढ़ जाएगी, ताकत बढ़ जाएगी, हर आपके मन से सीधे हो जाएगा, तो सब लिखा हुआ है, आप देखिए ना, एक्सेसाइज सुभव 6 बजे आपको उपना है हरोच, 6 बजे उपने के बाद, आदत आपको चाय लेनी के आदत रहती है, तो चाय लेना, उसके बाद दाद घसना है, उसके बाद मोशन को जाके आना है, उसके बाद आपको एक्सेसाइज करना है, बोशन को जाने के बाद ही एक्सेसाइज करना है, एक्सेसाइज करते समय, आप अकेले भीहिंद को चिपके हुए सब एक्सेसाइज करना है, एक्सेसाइज करते समय, आपका मूबाल फून स्विच ओफ रहेगा, टीवी आफ रहेगा डरके नात्यवाइक सब आप अकेले रूम में किसी को साथ रहे एक्सराइज करते समय है, जैसे बोले है, जैसे सिखा है वो इससे ही करने है कि एक्सराइज हर रोज 3 मिनिट तक होने चाहिए, पहले दिन आपको 2 मिनिट नहीं जबेगा, पहले देड़ मिनिट करो, वापस देड़ मिनिट करो, एक काला एक्सराइज बहुत डिफिकर्ट है, आपको नहीं जब रहा है, एक मिनिट करो, उसके बाद एक मिनिट, उसके ब अबको एक अश्राशन स्थिति में रुखना है। आपका गुठना जिनके गुठनों के तकलीव है, बैसिकली मैने गुठनों को आपको दो गुठन रखके नीचे गुठने दबाने को बोला है, ज्यादा से ज्यादा आपको गुठने नीचे दबाने है, आप नहीं दबाओगे तो यह आपका जो आगे आया हुआ गुठना, जिसका गुठना ऐसे तेड़ा हुआ है वो सीधा नहीं रोगा आप आसन स्थेती में नहीं रुखोगे यह ध्यान में रखना है फेशे डबना है इस तर्फ के उपर आपको शिखाया ना मादम ने एक्सराइज सब्सक्राइज आपको सिखाये है वह आपको बूस्टर प्रयाज जो सिखाया है वह एक्सराइज